लास्ट वीडियो में मैंने इन चारों स्मार्टफोन का फुल बैटरी ड्रेन टेस्ट किया है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज Charging Test बनता है, लेकिन एक बात बता दूं, Realme eight i में एक लेटेस्ट अपडेट आया था build number A point three nine, तो मैंने थोड़ा सा चार्ज करके अपडेट कर लिया है और फिर से बैटरी खाली कर दिया। एंड बाकी तीनों स्मार्टफोन के लिए जो भी लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट अवेलेबल था वो मैंने इंस्टॉल कर लिया। इन चारों में Vivo T one only smartphone है जो फाइव जी है, बाकी तीनों स्मार्टफोन फोर जी है। Realme eight i only smartphone है जिसमें मीडियाटेक प्रोसेसर आपको मिल जाएगा हीलियो जी नाइन्टी सिक्स, बाकी तीनों स्मार्टफोन में Snapdragon. Vivo T one five G Snapdragon six ninety five, Realme nine i and Redmi Note eleven Snapdragon six eighty. एक बात चारों स्मार्टफोन में कॉमन है वो है बैटरी कैपेसिटी सेम पाँच हज़ार मिली एम्पियर की, लेकिन चार्जिंग स्पीड सेम नहीं है। Vivo T one five G और Realme eight i eighteen watt support करता है, Realme nine i और Redmi Note eleven thirty three watt। मौसम अभी ऐसा नहीं है कि फ़ोन बहुत ज़्यादा गर्म होगा चार्जिंग के टाइम पे, लेकिन फिर भी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं रूम टेम्परेचर मेरा चौबीस डिग्री और चारों स्मार्टफोन का टेम्परेचर भी मोर लेस सेम चौबीस डिग्री है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे ही आप चार्जिंग स्टार्ट करोगे Realme eight i और नाइन आई खुद से ऑन हो जाता है, लेकिन Vivo T one five G और Redmi Note eleven को मुझे ऑन करना पड़ेगा। चारों डिवाइस का ब्राइटनेस मैंने फिफ्टी परसेंट पे कर दिया है, ब्लूटूथ ऑफ है, जी पी एस ऑफ है, वाईफाई को भी मुझे ऑफ करना पड़ा क्योंकि बहुत सारे नोटिफिकेशन आ रहे थे। तो सेम सेटिंग सेम कंडीशन में चारों स्मार्टफोन को छः मिनट चार्ज करने के बाद Vivo T one seven percent, Realme eight i seven percent, Realme nine i twelve percent और Redmi Note eleven eleven percent charge हुआ है। पंद्रह मिनट होने वाला है। टेम्परेचर एक बार वापस से नोट कर लेते हैं। Vivo T one five G thirty two degree दिख रहा है, यानी आठ डिग्री एट डिग्री टेम्परेचर बढ़ गया है। Realme eight i भी same thirty two degree eight degree temperature बढ़ गया है। Realme nine i भी same thirty two degree eight degree temperature बढ़ा है। Redmi Note eleven thirty three thirty four degree के आसपास दिख रहा है, यानी नौ से दस डिग्री टेम्परेचर बढ़ा है Note eleven में। एंड पंद्रह मिनट में Vivo seventeen percent, Realme eight i fifteen percent, Realme nine i twenty seven percent और Note eleven twenty seven percent charge हो गया है। तो दोनों थर्टी थ्री what वाला यानी Realme nine i और Redmi Note eleven fifty percent charge हो चुका उनतीस मिनट तीस सेकेंड्स में। एंड आधा घंटा चार्ज करने के बाद Vivo T one thirty three percent, Realme eight i twenty nine percent, Realme nine i and Note eleven fifty one percent charge हुआ है। Realme nine i seventy five percent charge हो चुका पैंतालीस मिनट में। Redmi Note eleven अभी सेवेंटी फोर परसेंट पे है। Vivo T one forty eight percent charge हो चुका है। Realme eight i थोड़ा सा slow forty three percent. And temperature Vivo T one five G thirty three degree, Realme eight i thirty four degree, Realme nine i thirty five degree and Redmi Note eleven भी more or less same thirty five degree के आसपास दिख रहा है। तो Vivo T one five G ने एटीन वाट के चार्जर से पाँच हज़ार मिली एम्पियर की बैटरी को फिफ्टी परसेंट चार्ज कंप्लीट कर लिया छियालीस मिनट तीस सेकंड्स में। Realme nine i ninety percent charge complete हो चुका fifty six minute forty seconds में मोर लेस। एंड ठीक दो मिनट बाद fifty eight minute forty five seconds में Redmi Note eleven भी नाइन्टी परसेंट चार्ज हो चुका।
तो एक घंटा कंप्लीट हो चुका, Vivo T one sixty three percent, Realme eight i fifty seven percent, Realme nine i ninety two और Redmi Note eleven ninety one percent charge हुआ है। एक घंटा हो गया, अब फ़ोन जो है और ज़्यादा गर्म नहीं होगा। Vivo T one thirty four degree same, Realme eight i भी थर्टी फोर डिग्री सेम ही दिख रहा है। Realme nine i का टेम्परेचर थोड़ा सा नीचे आ गया, एक्चुअली थर्टी वन डिग्री के आसपास दिख रहा है, और Redmi Note eleven thirty four degree same. Okay, Realme nine i ninety five percent charge complete एक घंटा तीन मिनट तीस सेकेंड्स में। एक घंटा पाँच मिनट बीस सेकंड्स में नाइन्टी फाइव परसेंट चार्ज हो गया Redmi Note eleven. तो Realme nine i ninety nine percent charge हो चुका एक घंटा दस मिनट चालीस सेकंड्स में। Redmi Note eleven ninety seven percent charge हुआ है। Vivo T one five G seventy four percent और Realme eight i sixty six percent. थोड़ा स्लो हो गया Realme eight आई। तो Vivo T one five G भी सेवेंटी फाइव परसेंट चार्ज हो चुका है एक घंटा ग्यारह मिनट पैंतालीस सेकंड्स में। तो finally one hour and thirteen minutes में Realme nine i full charge हो चुका। चार्जर का टेम्परेचर भी नोट कर लेते हैं, इकतालीस डिग्री के आसपास दिख रहा है चार्जर का टेम्परेचर, जबकि फ़ोन का बॉडी टेम्परेचर इकतीस डिग्री थोड़ा सा नीचे आ गया है। Redmi Note eleven एक घंटा चौदह मिनट निन्यानवे परसेंट चार्ज हो गया। तो लीजिए Redmi Note eleven भी फुल चार्ज हो गया one hour sixteen minute and forty seconds पे। Realme eight i भी सेवेंटी फाइव परसेंट चार्ज हो चुका one hour twenty one minute and forty five seconds में। Vivo T one eighty four percent charge हुआ है। One hour forty minute and thirty seconds में नाइन्टी फाइव परसेंट चार्ज हो गया Vivo T one. Realme eight i eighty eight percent. Okay, one hour fifty five minute forty seconds में Vivo T one ninety nine percent और Realme eight i ninety five percent charge हुआ है। And Vivo T one five G full charge हो गया one hour fifty eight minute twenty seconds. ये चार्जर का टेम्परेचर नोट कर लेते हैं thirty two degree and phone का टेम्परेचर जो था वो मैक्सिमम थर्टी फोर डिग्री दिखा था। और ठीक तेरह मिनट यानी दो घंटे तेरह मिनट चालीस सेकंड्स के बाद निन्यानवे परसेंट चार्ज हो गया Realme eight i finally. Realme eight i कुछ ज़्यादा ही स्लो हो गया है, दस मिनट लगभग हो चुका है, लेकिन अभी भी निन्यानवे से हंड्रेड परसेंट यानी फुल चार्ज नहीं हुआ है।
फाइनली दो घंटा चौबीस मिनट में फुल चार्ज हो गया realme eight i। अब इस कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग डेटा पे नजर डाल लेते हैं। फिफ्टी परसेंट चार्ज कंप्लीट किया vivo T one five G ने छियालीस मिनट तीस सेकंड्स में, realme eight i ने फिफ्टी टू मिनट्स लिया, realme nine i और redmi note eleven ने सेम उनतीस मिनट तीस सेकंड लिया। And seventy five percent charge complete करने में vivo T one ने लिया एक घंटा ग्यारह मिनट पैंतालीस सेकंड्स, realme eight i ने एक घंटा इक्कीस मिनट पैंतालीस सेकंड्स, realme nine i ने फोर्टी फाइव पैंतालीस मिनट्स और redmi note eleven ने छियालीस मिनट तीस सेकंड। Ninety percent charge complete करने में vivo ने एक घंटा बत्तीस मिनट, realme eight i ने एक घंटा चौवालीस मिनट, realme nine i ने फिफ्टी सिक्स मिनट चालीस सेकंड्स और redmi note eleven ने fifty eight minute forty five seconds. Ninety nine percent charge complete करने में vivo ने लिया एक घंटा पचपन मिनट चालीस सेकंड, realme eight i ने दो घंटा तेरह मिनट चालीस सेकंड, realme nine i ने एक घंटा दस मिनट चालीस सेकंड और redmi note eleven ने एक घंटा चौदह मिनट। हंड्रेड परसेंट फुल चार्ज करने में realme eight i ने छब्बीस मिनट ज़्यादा ले लिया vivo T one से और redmi note eleven ने तीन मिनट ज़्यादा लिया। एंड अगर आपके पास पंद्रह मिनट है तो पंद्रह मिनट में आप vivo T one को seventeen percent, Realme eight i को fifteen percent, Realme nine i को ट्वेंटी सेवन और redmi note eleven को भी ट्वेंटी सेवन परसेंट चार्ज कर सकते हो। तीस मिनट में Vivo T one thirty three percent, Realme eight i twenty nine percent, Realme nine i fifty one और redmi note eleven भी same fifty one percent charge हो सकता है। पैंतालीस मिनट फोर्टी फाइव मिनट charge करने पे Vivo T one forty eight percent, Realme eight i forty three percent, Realme nine i seventy five percent और Redmi Note eleven seventy four percent charge हो सकता है। और एक घंटा Vivo T one sixty three percent charge हो सकता है, Realme eight i fifty seven, Realme nine i ninety two और Redmi Note eleven ninety one percent. ये guys power supply, environment and different condition में आपको थोड़ा सा डिफरेंट टाइम देखने को मिल सकता है, पाँच दस मिनट इधर उधर हो सकता है। Realme eight i थोड़ा ज़्यादा स्लो हो गया लास्ट अपडेट के बाद। आप लोगों में से अगर किसी के पास Realme eight i है तो आप भी अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करना, आपका Realme eight i कितनी देर में चार्ज होता है ज़रूर बताना। वीडियो हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और फ्यूचर में ऐसे वीडियोज़ देखते रहने के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thanks for watching, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, देखते रहिए i for unbox.